ताकि नमस्ते ये अब अपना नमस्ते भी मल्टी नेश्नल हो गया है लोकल से ग्लोबल हो गया और ये सब आपने किया है अपने दिल में भारत को बसा कर रखने वाले हर भारतिये ने ये किया है साथियो यहां आप इतनी दूर दूर से आए है कुछ पुराने चहरे है कुछ नए चहरे है आपका याए प्यार यह मेरा बहुत बड़ा सोगाज्य है मुझे वो दिन याद आते है जब मैं पी एम भी नहीं था सी एम भी नहीं था नेता भी नहीं था उस समय एक जिग्यासू के तोर पर यहां आप सब के बीच आया करता था इस धर्ती को देखना इसे समझना मन में कितने ही सवाल लेकर आता था जब मैं किसी पद पर नहीं था उस से पहले भी मैं अमेरिका के करीब करीब 29 स्टेट्स में दोरा कर चुका था उसके बाद जब मैं सीएम बना तो टेकनोलोजी के माध्रम से आपके साथ जुड़ने का सिलसिला जारी रहा पी-एम रहते हुए मैंने आप से अपार्ष ने पाया अपन तो पाया 2014 में मेडिसन स्क्वार 2015 में साउन होसे 2009 में हुस्टन 2023 में वसिंटन अरब 2024 में नियोर्क और आप लोग हर बार पिछला रेकॉर्ड तोड़ देते हैं साथियों मैं हमेशा से आपके सामर्थ को भारतिय डायस्पोरा के सामर्थ को समस्ता रहा हूँ जब मेरे पास कोई सरकारी पद नहीं था तब भी समस्ता था और आज भी समस्ता हूँ आप सब मेरे लिए हमेशा से भारत के सबसे मजबूत ब्रेंड एम्बेसेडर रहे हैं और इसलिए मैं आप सब को राश्ट दूत कहता हूँ आपने अमेरिका को भारत से और भारत को अमेरिका से कनेक्ट किया है आपका स्कील आपका टैलेंट आपका कमिटमेंट इसका कोई मुकाबला नहीं है आप साथ समंदर पार भले आए गए हैं लेकिन कोई समंदर इतना गहरा नहीं जो दिल की गहराईयों में बसे हिंदुस्तान को आप से दूर कर सके माँ भारती ने जो हमें सिखाया है वो हम कभी भी भूल नहीं सकते हम जहां भी जाते हैं सब को परिवार मान कर उनसे घुल मिल जाते हैं डाइवर्सिटी को समझना डाइवर्सिटी को जीना उसे अपने जीवन में उतारना यह हमारे समस्कारों में हैं हमारी रगों में हैं हम उस देश के बासी हैं जहां सैक्रों भाषाएं हैं सैक्रों बोलिया हैं दुनिया के सारे मत है पंथ है फिर भी हम एक बनकर नेक बनकर आगे बढ़ रहे हैं यहां इस हॉल में ही देखिये कोई तमिल बोलता है कोई तेलुगू कोई मलयालम तो कोई कंड़ा कोई पंजाबी तो कोई मराधी और तो कोई गुजराती भाशा अनेक है लेकिन भाव एक है और वो भाव है भारत माता की वो भाव है भारतियता दुनिया के साथ जुड़ने के लिए यह हमारी सबसे बड़ी स्ट्रेंथ है सबसे बड़ी ताकत है यही वैल्यूज हमें सहज रुप से ही विश्वबंधू बनाती है हमारे यहां कहा जाता है तेन तक तेन भुन्जी था यानि जो त्याग करते हैं बेही भोग पाते हैं हम दूसरों का भना करके त्याग करके सुख पाते हैं और हम किसी भी देश में रहे यह भावना नहीं बदलती है हम जिस सुसाइटी में रहते हैं वहाँ जादा से जादा योगदान करते हैं यहां अमेरिका में आपने डॉक्टर्स के रूप में रिसर्चर्स के रूप में टेक प्रोफेशनल्स के रूप में साइंटीस के रूप में या दूसरे प्रोफेशन्स में जो पर्चम लहराया हुआ है वो इसी का प्रतीक है अभी कुछ समय पहले ही तो यहां टी ट्वेंटी क्रिकेट वर्लकप हुआ था और यूएसे की टीम क्या गजब खेली और उस टीम में यहां रह रहे भारतियों का जो योगदान था वो भी दुनिया ने देखा है साथियों दुनिया के लिए AI का मतलब है Artificial Intelligence लेकिन मैं मानता हूं कि AI का मतलब है American Indian अमेरिका इंडिया यह स्पिरीट है और वही तो नई दुनिया का AI पावर है यही AI स्पिरीट भारत अमेरिका रिस्तों को नई उचाई दे रहा है मैं आप सभी को इंडियन दाइसपुरा को सलुट करता हूं आप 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 साथियों मैं दुनिया में जहां भी जाता हूं हर लीडर के मुह से भारतिय डाइसपुरा की तारी भी सुनता है कल ही प्रेजिडन बाइडन मुझे डेलावेर में अपने घर ले गए थे उनकी आत्मियता उनकी घर मजोशी मेरे लिए दिल छेव लेने वाला मोमेंट रहा यह सम्मान 140 करोड भारतियों का है यह सम्मान आपका है आपके पुर्शार्थ का है यह सम्मान यहां रहने वाले लाखों भारतियों का है मैं प्रेसिडेंट बाइडन का आभार करूंगा और साथ ही आपका भी आभार वेक्त करूंगा साथ्यों 2024 का यह साल पूरी दुनिया के लिए बहुत एहम है एक तरफ दुनिया के कई देशों के बीच संगर्ष है तनाव है तो दूसरी तरफ कई देशों में डेमोक्रेसी का जश्न चल रहा है भारत और अमेरिका डेमोक्रेसी के जश्न में भी एक साथ है जहां अमेरिका में चुनाव होने वाले हैं और भारत में चुनाव हो चुके हैं भारत में हुए ये इलेक्शन यूमन हिस्ट्री के अब तक के सबसे बड़े चुनाव थे आप कल्पना कर सकते हैं अमेरिका की कूल आबादी से भी करीब दो गुने वोटर्स इतना ही नहीं पूरे यूरोप की कूल आबादी से ज़्यादा वोटर्स इतने सारे लोगों ने भारत में अपना वोट डाले जब हम भारत की डेमोक्रेशी का उसका स्केल देखते हैं तो और भी गर्व होता है तीन महने का पॉलिंग प्रोसेश पंदरा मिलियन याणि डेड़ करोर लोगों का पॉलिंग स्टाफ एक मिलियन याणि दस लाट से ज़्यादा पॉलिंग स्टेशन दाई हजार से ज़्यादा पॉलिटिकल पार्टीज आठ हजार ते जादा केंडिडेट्स अलग-अलग भासाओं के हजारों न्यूज पेपर्स सेंकडो रेडियो स्टेशन सेंकडो टीवी न्यूज चैनल करोडो सोशल मीडिया एकाउंट्स लाखों सोशल मीडिया चैनल्स ये सब भारत की डेमोक्राशी को वाइबरनेट्स बनाते हैं ये फ्रीडम अप एक्सप्रेशन के विस्तार का दोर है इस लेवल की स्ट्रिटनी से होकर हमारे देश की चुनावी प्रक्रिया गुजरती है और साथ्यों इस लंबी चुनावी प्रक्रिया से गुजर कर इस बार भारत में कुछ अभूत्पुर्व हुआ है क्या हुआ है क्या हुआ है क्या हुआ है क्या हुआ है अब की बार अब की बार अब की बार साथ्यों तीसरी बार हमारी सरकार की वापसी हुई है और ऐसा पिछले साथ सालों में भारत में नहीं हुआ था भारत की जंता ने ये जोया नया मेंडेट दिया है उसके माइने बहुत है और बहुत बड़े भी है ये तीसरे टम में हमें बहुत बड़े लक्स साधने हैं हमें तीन गुना ताकत और तीन गुना गती के साथ आगे बढ़ना है आपको एक शब्द याद रहेगा पुष्प हाँ कमल माल लीजिए मुझे इतराज नहीं है पुष्प और मैं पुष्प को डिफाइन करता हूँ P for Progressive भारत U for Unstoppable भारत As for Spiritual भारत As for Humanity First को सबर्पित भारत P for Prosperous भारत यानि पुष्प पुष्प की पांच पंगुडियों को मिला कर ही विख्सित भारत बनाएंगे साथ्यों साथ्यों मैं भारत का पहला प्रधान मंत्री हु जिसका जन्म आजादी के बाद हुआ आजादी के अंदोलन में करोडो भारतियों ने स्वराज के लिए जीवन खपा दिया था उन्होंने अपना हीत नहीं देखा अपने कमफर्ट जो उनकी चिंता नहीं की वो तो बस देश की आजादी के लिए सब कुछ भूल कर अंग्रेजों से लड़ने चल पड़े थे उस सफर में किसी को फांसी का फंदा मिला किसी के सरीर को गोलियों से भून दिया गया को यातनाय सहते हुए जेल में ही गुजर गया कहियों की जवानी जिन्दगी जैल में कब गई साथियों हम देश के लिए मर नहीं पाए लेकिन हम देश के लिए जरूर जी सकते हैं मनना हमारे नसीब नहीं था जीना हमारे नसीब है पहले दिन से मेरा मन और मेरा मिशन एक दम क्लियर रहा है मैं स्वराज के लिए जीवन नहीं दे पाया लेकिन मैंने तै किया सुराज और समर्द्ध भारत के लिए जीवन समर्पित करूँगा मेरे जीवन का एक बहुत बड़ा हिस्सा ऐसा रहा जिसमें मैं सालों साल तक पुरे देश में घुमता रहा भटकता रहा जहां खाना मिला वहां खा लिया जहां सोने को मिला वहां सो लिया समंदर के किनारे से लेकर पहड़ों तक रेगिस्तान से लेकर बर्फिली चोटियों तक मैं हर खेत्र के लोगों से मिला उनको जाना समझा मैंने अपने देश के जीवन अपने देश के संस्त्रती अपने देश की चुनोतियों का फर्स्ट हैंड एक्स्पिरियंस लिया वो भी एक वक्त था जब मैंने अपनी देशा कुछ और तैकी थी लिके नियती ने मुझे राजनीती में पहुचा दिया कभी नहीं सोचा था कि एक दिन चिप मिनिस्टर बनूंगा और बना तो गुजरात का लौंगे सर्विंग चिप मिनिस्टर बन गया तेरा साल तक गुजरात का चिप मिनिस्टर रहा इसके बाद लोगों ने प्रमोशन देकर मुझे प्राइमिस्टर बना दिया लेकिन दसकों तक देश के कौने में कौने में जाकर मैंने जो सीखा है उसीने चाहे राज्य हो या कैंद्र मेरे सेवा के मोडल को मेरे गवरनेंस के मोडल को इतना सफल बनाया है पिछले दस सान में इस गवरनेंस मोडल के सफलता आपने देखी है पूरी दुनिया ने देखी है और अब देश के लोगों ने बहुत बड़े भरोसे के साथ मुझे ये तीसरा टर्म स्वंपा है ये थर्टम में मैं तीन गुना जादा दाईत्व बोत के साथ आगे बढ़ रहा हूँ साथियों आज भारत दुनिया के सबसे युवा देशों में से एक है भारत एनरजी से भरा हुआ है सप्रों से भरा हुआ है रोज नए किर्टमान हर रोज नए खबर आज ही एक और बहुत अच्छी खबर मिली है चेस अलिम्पियाड में मैंस और मिमेंस दोनों में भारत को गुल्ड मिला है लेकिन एक और बात बताओ जब जाजा तालिया बजाने पड़ेगी ये लगभग सो साथ के इत्याज में पहली बार हुआ है पूरे देश को हर हिंदुस्तानी को हमारे चेस प्लेयर्ज पर बहुत गर्व है एक और AI है जो भारत को ड्राइव कर रही है और वो कौन सा और है वो है AI फर इंडिया एस्परेशनल इंडिया ये नया फोर्थ है नई उर्जा है आज करोडो भारतियों की एस्परेशन भारत की ग्रोथ को ड्राइव कर रही है हर एस्परेशन नए एचिवमेंट को जन्म देती है और हर एचिवमेंट नए एस्परेशन के लिए खाद पानी बन रही है एक दसक में भारत दस्वे नंबर से दस्वे नंबर से पांच्वे नंबर की एकोनोमी बन गया अब हर भारतिये चाहता है कि भारत जल्दी से थर्ड लर्जेस्ट एकोनोमी बने आज देश के एक बहुत बड़े वर्के की बेसिक नीड्स पुरी हो रही है पिछले दस साल में करोडों लोगों को क्लीन कुकिंग गैस की सुविधा मिली है उनके घर तक पाइप से साब पानी पहुंचने लगा है उनके घर में बिली कनेक्शन पहुंचा है उनके लिए करोडों टॉयलेट्स बने हैं ऐसे करोडों लोग अब क्वालिटी लाइप चाहते हैं साथ क्यों अब भारत के लोगों को सिरफ रोड नहीं उन्हें शांदार एक्स्प्रेस भे चाहिए अब भारत के लोगों को सिरफ रेल कनेक्टिविटी नहीं उन्हें हाइश्पीड ट्रेन चाहिए हर भारत के भारत के हर शहर की अपेक्शा है उसके यहां मेट्रो चले भारत के हर शहर के पेचा है उसका अपना एरपोर्ट हो देश का हर नागरिक हर गाउं शहर चाहता है कि उसके हां दुनिया की बेश्ट्ष विधाएं हो और इसका नतीज़ा हम देख रहे हैं 2014 में भारत के सिर्फ पांच शहरों में मेट्रो थी आज 23 शहरों में मेट्रो है आज दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा मेट्रो नेट्वर्क भारत में है और इसका हर दिन विस्तार हो रहा है साथियों 2014 में भारत के सिर्फ 70 शहरों में एरपोर्ट्स थे आज 140 से जादा शहरों में एरपोर्ट्स है 2014 में 100 से भी कम ग्राम पंचयतों में ब्राडबेंड कनेक्टिविटी थी 100 से भी कम आज 2 लाग से भी जादा पंचयतों में ब्राडबेंड कनेक्टिविटी है 2014 में भारत में 140 मिलियन यानि 14 करोड के आसपास LPG कंज्यूमर थे आज भारत में 310 मिलियन यानि 31 करोड से जादा LPG कंज्यूमर है जिस काम में पहले सालों लग जाते थे वो काम अब महिनों में खत्म हो रहा है आज भारत के लोगों में एक आत्म विश्वास है एक संकल्प है मंजिल तक पहुँचने का इरादा है भारत में डेवलप्मेंट एक पीपन्स मूवमेंट बन रहा है और हर भारतिय विकास के इस मूवमेंट में बराबर का पार्टनर बन गया है उसे भरोजा है भारत की सफलता पर भारत की उपलब्दियों पर साथियों भारत आज लेंड अफ ऑपर्चुनिटीज है अउसरों की दर्ति है अब भारत आउसरों का इंतजार नहीं करता अब भारत आउसरों का निर्मान करता है बीटे दस साल में भारत में हर सेक्टर में अपर्चुनिटीज का एक नया लॉंचिंग पैड तयार किया है आप देखिए सिर्फ एक दसक में ही और ये बात आप सब को गर्व देगी सिर्फ एक दसक में ही 25 करोड लोग गरीबी से बाहर निकले हैं ये कैसे हुआ इसलिए हुआ हमने पुरानी सोच बदली एप्रोच बदली हमने गरीब को एमपावर करने पर फोकस किया पचास करोड यानि फाइव हंडेड मिलियन से ज्यादा लोगों को बेंकिंग सिस्टिम से जोड़ा 55 करोड यानि 550 मिलियन से ज्यादा लोगों को पात लाख रुपिय तक का फ्री मेडिकल ट्रिट्मेंट देना चार करोड यानि 40 मिलियन से ज्यादा फैमिलिस को पक्के घर देना को लेटरल फ्री लोन्स का सिस्टेम बनाकर करोड लोगों को इस अप क्रेडिक क्रेडिक से जोड़ना ऐसे अने को काम हुए तब इतने लोगों ने खुद ने गरीबी को हराया और वो गरीबी से निकल करके आज यही नियो मिल्ल क्लास भारत के डवलप्मेंट को तेज गती दे रहा है साथियों हमने विमेन वेलफर के साथ ही विमेन लेट डवलप्मेंट पर फोकस किया सरकार ने जो करोडो घर बनवाए उनकी रजिस्ट्री महिलाओं के नाम हुई है जो करोडो बैंक खाते खुले उसमें आदे से जादा खाते महिलाओं के खाते खुले दस सान में भारत की दस करोड महिलाए माइक्रो एंट्रप्रिनर्शिप स्कीम से जुड़ी है मैं आपको एक और एक्जामपल देता हूँ हम भारत में एग्रिकल्चर को टेक्नलोजी के साथ जोडने में अनेक प्यास कर रहे है उसमें आज खेती में किसानी में भरपुर मात्रा में ड्रोन का उप्योग आज भारत में नजर आता है शायद ड्रोन आपके लिए नई बात नहीं है तेकिन नई बात यह है इसकी जिम्मेदारी कौन सवालता है पता है यह रूरल विमें के पास है हम हजारों महिलाओं को ड्रोन पाइलर्स बना रहे हैं एगरिकल्टर में टेक्नलोजी का यह बहुत बड़ा रिवलुशन गाउं की महिलाएं लेकर आ रही है साथियों जो एरिया पहले निगलेक्टेड से वो आज देश की प्राइवरिटी है आज भारत जितना कनेक्टेड है उतना पहले कभी नहीं रहा आप हैरान होंगे आज भारत का 5G मार्केट बताओं बुरा नहीं लगेगा ना आज भारत का 5G मार्केट अमेरिका से भी बड़ा हो चुका है और ये दो साल के भीतर भीतर हुआ है अब तो भारत मेड इन सीश जी पर काम कर रहा है ये कैसे हुआ ये इसलिए हुआ क्योंकि हमने इस सेक्टर को आगे बढ़ाने के लिए पॉलिसीज बनाई हमने मेड इन इंडिया टेकलोलोजी पर काम किया हमने सस्टे डेटा पर मोबाइल फोन मैनुफेक्टरिंग पर फोकस किया आज दुनिया का करीब करीब हर बढ़ा मोबाइल ब्रांड मेड इन इंडिया है आज भारत दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा मोबाइल मैनुफेक्टरर है एक जमाना था मेरे आने जे पहले जब हम मोबाइल इंपोर्टर है थे आज हम मोबाइल एक्सपोर्टर बन गए है साथियों अब भारत पीछे नहीं चलता अब भारत नई व्यवस्ताए बनाता है अब भारत नित्रुत्व करता है भारत ने डिजिटल पब्लिक इंफ्रस्टर्टर डिपी आई का नया कंसेप दुनिया को दिया है डिपी आई ने इक्वेलिटी को प्रमोट किया है ये करप्शन को कम करने का भी बहुत बड़ा माध्यम बन गया है भारत का यूपी आई आई पुरी दुनिया को आकर सित कर रहा है आपकी जेब में वॉलेट है लेकिन भारत में लोगों की जेब के साथ ही फॉन में वॉलेट है इवॉलेट है अनेग भारती है अब अपने डॉक्यमेंट्स फिजिकल फोल्डर्स में नहीं रखते उनके पाद डीजी लोकर है वो एरपोर्ट में जाते हैं तो डीजी यात्रा से सीमलेस ट्राविल करते हैं ये डीजिटल पब्लिक इंफ्रासक्चर जॉब्स इनोवेशन और इससे जुड़ी हर टेकनोलोजी का लॉंचिंग पैड बन गया है शाथियों भारत भारत अब रुकने वाला नहीं है भारत अब थमने वाला नहीं है भारत चाहता है दुनिया में जादा से जादा डिवाइस मेड इन इंडिया चिप पर चले हमने सेमी कंड़क्टर सेक्टर को भारत की तेज ग्रोग का आधार बनाया है पिछले साल जून में भारत ने सेमी कंड़क्टर सेक्टर के लिए इंसेंटिव गोशित किये थे इसके कुछी महिनों बाद माइक्रोन की पहली सेमी कंड़क्टर यूनीट का सिलान्याद भी हो गया अब तक भारत में ऐसी पांच यूनीट्स स्विकृत हो चुकी है वो दिन दुर नहीं जब आप made in India चीप यहां अमेरिका में भी देखेंगे यह छोटी सी चीप विख्षित भारत की उड़ान को नई उंचाई पर ले जाएगी और यह मोदी की गारंटी है साथ्यों जो कमिट्मेंट है वो अभूत पुर्वा है हमारा ग्रीन एनर्जी ट्रांजिशन प्रोग्रेम इसका बहुत बड़ा उदार्ण है दुनिया की सेवंटीन परसेंट पपुलेशन होने के बावजूद ग्लोबल कार्बन एमिशन में भारत की हिस्सेदारी सिरफ चार परसेंट है दुनिया को बरबात करने में हमारा कोई रोल नहीं है पूरी दुनिया की तुलना में एक तरह से यहने कह सकते हैं ना के बरावर है हम भी सिर्फ कार्बन फ्यूइल जला कर अपनी ग्रोथ को सपोर्ट कर सकते थे लेकिन हमने ग्रीन ट्रांजिशन का रास्ता चुना प्रकृती प्रेम के हमारे संस्कारों ने हमें गाइड किया इसलिए हम सोलर बीन हाइड्रो ग्रीन हाइड्रोजन और नुकलियर एनरजी पर इन्वेस्मेंट कर रहे हैं आप देखिए भारत जी ट्वेंटी का ऐसा देश है जिसने पेरिस क्लाइमेट गोल्स को सबसे पहले पूरा कर दिया दोजार चौदा के बाद से भारत ने अपनी सोलर एनरजी इंस्टॉल कैपिसिटी को तीस गुना से जादा बढाया है हम देश के हर घर को सोलर पावर होम बनाने में जूटे हैं इसके लिए रूप टॉप सोलर का बहुत बढ़ा मिशन हमने शुरू किया है आज हमारे रेल्वे स्टेशन और एरपोर्ट सोलराइज हो रहे हैं भारत गरों से लेकर सर्कों तक एनरजी एफिशन लाइटिंग के रास्ते पर चल पड़ा है इन सारे प्रयासों से भारत भारत में बहुत बड़ी संख्या में ग्रीन जॉप पैदा हो रहे हैं सात्यों 21 सदी का भारत एजुकेशन स्कील रिसर्ट और इनोवेशन के दम पर आगे बढ़ रहा है आप सभी नालंदा उनिवर्सिटी के नाम से परिचीत हैं कुछ समय पहले ही भारत की प्राची नालंदा उनिवर्सिटी नए अवतार में सामने आई है आज सिर्फ उनिवर्सिटी कोई नहीं बलकि नालंदा स्पिरिट को भी रिवाइव कर रहा है पूरी दुनिया के स्टुडेंट्स भारत आकर पढ़ें हम इस तरह का आधुनिक एकॉजमिस सिस्टिम बना रहे हैं बीते दस साल में भारत में ये भी जरह आप लोगों को याद रखने जैसी बात बताता हूं मैं बीते दस साल में भारत में हर सप्ता एक युनिवर्सिटी बनी है हर दिन दो नए कॉलेज बने है हर दिन एक नई आई टी आई की स्थापना हुई है दस साल में ट्रीपल आई टी की संख्या नव से बढ़कर पचीस हो चुकी है आई एम्स की संख्या तेरा से बढ़कर इकीस हो चुकी है एम्स की संख्या तीन गुना बढ़कर बाइस हो चुकी है दस साल में मेडिकल कोलेजों की संख्या बढ़कर दो गुनी हो चुकी है टॉप ग्लोबल उनिवर्सिटी पी आई भारत आ रहा है भारत का नाम है अभी तक दुनिया ने भारत के डिजाइनर्स का दम देखा अब दुनिया डिजाइन इन इंडिया का जलवाद देखेंगे साथियों आज हमारी साज़ेदारी पूरी दुनिया के साथ बढ़ रही है पहले भारत सबसे समान दूरी की निती पर चलता था इक्वल डिस्टन्स अब भारत सबसे समान नज्जिती की निती पर चलता है हम ग्लोबल साथ की भी बुलंद आवाज बन रहे आपने देखा होगा भारत की पहल पर G20 समिट में आफरिकान यूनियन को स्थाई सदस्यता मिली आज जब भारत ग्लोबल प्लेटफॉर्म पर कुछ कहता है तो दुनिया सुनती है कुछ समय पहले जब मैंने कहा तो उसकी गंभीरता सब ने समझी साथियों आज दुनिया में कहीं भी संकट आए भारत फर्स्ट रिस्पॉंडर के रुप में सामने आता कोरोना के समय में हमने 150 से ज़्यादा देशों को वैक्सिन और दवाईयां भेजी कहीं भूकम पाए कहीं साइकलोन आए कहीं ग्रह युद्ध हो हम मदद के लिए सबसे पहले पहुँचते हैं यही हमारे पुर्खों की सीख है यही हमारे समस्कार साथियों आज का भारत दुनिया में एक नए केटलिक एजन्ट की दूपतर उभर रहा है और इसका प्रभाव हर सेक्टर में दिखेगा ग्लोबल ग्रोथ के प्रोसेस को तेज करने के लिए भारत का रोल अहम होगा ग्लोबल प्रोसेस को तेज करने के लिए भारत का रोल अहम होगा ग्लोबल क्राइमेट एक्षिन को स्पीड और स्पीड अप करने में भारत का रोल अहम होगा ग्लोबल स्पील गैप को दूर करने में भारत का रोल अहम होगा ग्लोबल इनोवेशन को नई दिशा देने में भारत का रोल अहम होगा ग्लोबल स्प्राइज चेंड में स्टेबिलिटी के लिए भारत का भूमी का अहम होगा साथियों भारत के लिए शक्ति और सामर्थ का अर्थ है भारत के लिए शक्ति और सामर्थक आर्थ है ज्यानाय, दानाय, चेर रख्षणाय याने नौलेज इट पर शेरिंग वेल्ट इट पर केरिंग पावर इट फर प्रोटेक्टिंग इसलिए भारत की प्राथिक्ता दुनिया में अपना दबाव बढ़ाने की नहीं अपना प्रभाव बढ़ाने की है हम आप की तरह जलाने वाले नहीं हम सूरत के कीरन की तरह रोशनी देने वाले लोग है हम विश्व पर अपना दबदबाद नहीं चाहते हैं हम विश्व की समृद्धि में अपना सहीयोग बढ़ाना चाहते हैं योग को बढ़ावा देना हो सुपर फूर्ड मिलेट्स को बढ़ावा देना हो मिशन लाइफ यानि लाइफ टाइल फूर एंडवार्मेंट का वीजन हो भारत जीडीपी सेंट्रीक ग्रोथ के साथ ही हुमन सेंट्रीक ग्रोथ को भी प्राफिक्ता दे रहा है मेरा आप से भी आग रहा है यहां मिशन लाइफ को जांदा से जांदा प्रमोट करिए हम अपनी लाइफ टाइल में थोड़े से बढ़लाव करके भी परियावरण की बहुत मदद कर सकते हैं शायद आपने सुना होगा और हो सकता है आप मैंसे कुछ लोगोंने इनिसेटिव लिया भी हो आजकल भारत में एक पैड मा के नाम अपनी मा को याद करते हुए एक पैड लगाना मा जिन्दा है तो साथ ले जाना मा नहीं है तो तस्वीर ले जाना एक पैड मा के नाम लगाने का अभियान अद्देश के हर कोने कोने में चल रहा है और मैं चाहूंगा आप सभी यहां भी ऐसा अभियान चलाएं यह हमारी जन्मदाता मा और धरती मा दोनों का यश्व बढ़ाएगा साथियों आज का भारफ बड़े सपने देखता है बड़े सपनों का पीछा करता है अभी कुछ दिन पहले ही पेरिस ओलिम्पिक खत्म हुए है अगले ओलिम्पिक्स का होस युएसे हैं जल्द ही आप भारत में भी अलेम्पिक्स